नमस्कार दोस्तों, मैं Nilesh Plania, academic head CLC NDA academy Sikar. बेसब्री से जिस दिन का इंतजार था आखिरकार वो दिन आ ही गया, NDA April Attempt 2024। बच्चों, आप सभी का पेपर बहुत अच्छा गया होगा क्योंकि आपने पूरी साल जी तोड़ मेहनत की है, आपने काफ़ी मॉक टेस्ट दिए हैं और अपनी प्रैक्टिस को इम्प्रूव करने के लिए आपने काफ़ी प्रैक्टिस सेट लगाए हैं। जैसे ही बच्चे पेपर दे के लौट रहे थे, उनसे मेरी बात हुई, जो हमारी टीम है उनसे मेरी बात हुई, तो उनका कहना है कि मैथ का जो पेपर है वो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में थोड़ा सा लेंदी हुआ है, लेकिन उसमें CLC NDA ACADEMY के बच्चों के लिए एक अच्छी बात भी है क्योंकि इस बार मैथ का पेपर है वो JEE मेंस के लेवल का क्वेश्चन, मतलब 60% के आसपास क्वेश्चन वहां से बने हैं। इवन 3 टू 4 क्वेश्चन JEE मेंस के पीवाईक्यू से direct as it is question आए हैं। और आपको पता है कि आपके CLC NDA ACADEMY का जो स्टडी मटेरियल है और जो उसकी टीम है वो पूरी JEE के बेसिस पे है, तो ये तो हमारे लिए अच्छी न्यूज़ है। और लास्ट ईयर के कंपैरिजन में पेपर लेंदी भी रहा है, उसके पीछे रीज़न है कि कैलकुलस का पोर्शन थोड़ा सा ज़्यादा रहा है, ट्रिग्नोमेट्री का जो पोर्शन वेटेज है वो क्वेश्चंस को कम दिया है। सेकंड पेपर की अगर लोग हम बात करें, गेट जनरल एबिलिटी टेस्ट, उसके अंदर इंग्लिश का पेपर बहुत इजी रहा है सितंबर अटेम्प्ट, अटेम्प्ट के कंपैरिजन में। उसके सेकंड पोर्शन जीएस है, जीएस के अंदर केमिस्ट्री और बायो का जो पोर्शन है वो 9th और 10th की एनसीईआरटी लेवल पे क्वेश्चन बना है, तो नो डाउट वो इजी ही बना है। उसमें एक दो क्वेश्चन केमिस्ट्री में और एक क्वेश्चन बायो में थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लेवल का है, बट वो टेंथ, नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी लेवल पर ही है। उसके अंदर फिजिक्स का है, तो फिजिक्स का एज यूजुअल एज वो इलेवेंथ ट्वेल्थ को भी टच करता है, तो जो लास्ट ईयर जैसा पेपर रहा है वैसा ही फिजिक्स में रहा है। नेक्स्ट पेपर इसके अंदर रहता है जीके का पेपर हमारा जनरल नॉलेज का, उसके अंदर हिस्ट्री से तीनों पोर्शन से क्वेश्चन डिस्कस हुए हैं, ज्योग्राफी से रिवर है, क्लाइमेट है, वहां से भी क्वेश्चन डिस्कस हुए हैं, इवन तक करंट अफेयर के क्वेश्चन 8 टू 10 आए हैं। बट अगर इन दोनों पेपर की अगर हम बात करें तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में मैथ का पेपर थोड़ा सा लेंदी हुआ है, जिससे कि गुड अटेम्प्ट उसके 50 टू 60 रहते हैं, रह सकते हैं। और गेट का पेपर लास्ट ईयर के कंपैरिजन में बहुत ईजी रहा है, लास्ट अटेम्प्ट के कंपैरिजन में बहुत ईजी रहा है। तो नो डाउट जैसा भी रिजल्ट आएगा वो अपना बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा, क्योंकि पेपर का लेवल हमने जो मॉक और प्रैक्टिस सेट दिए हैं उसी से क्वेश्चन बना है। तो बेटा चलो एक तो बात ये हो गई। दूसरी, आपकी CLC आपके NDA के लिए कौन-कौन से कोर्सेज लेकर आ रही है, तो आपकी CLC टारगेट कोर्स हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में रन करती है। जो टारगेट कोर्स मतलब ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स के लिए, और फाउंडेशन जो कोर्स है वो only and only English medium में रहता है। तो आप अपनी CLC के इन तीनों में से कोई भी कोर्स से जुड़ना चाहें तो आपकी CLC एवरी थर्सडे को बैच स्टार्ट करती है। तो एक तो बात ये रही हमारी, और साथ ही अब जो बच्चा पेपर दे के रहा है उसकी क्यूरियोसिटी रहती है कि मैं मेरे पेपर का एनालिसिस करूं, तो उसके लिए आपके CLC VIDEO SOLUTION लेके आइए। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना VIDEO SOLUTION। Okay,
Okay, so very good evening to all my dear students. Welcome you to the CLC platform. As usual, you're all waiting for the result or the answers for the questions of this year 2024 NDA GAT. And I'm going to the, handle the English department. So let's start with the solutions. So here we have the passage. So let's go along with the passage. I am not going to read out the passage for you because of course you have read it और आप अच्छी तरह से जानते भी होंगे कि इस पैसेज में क्या दिया हुआ है। So let's go for the answer straight away. So the first question being asked, which of the following does not belong to the biotic community? And your answer would be human. Next question. The nature of the biotic community largely depends on the biotic community. आप अगर इस पैसेज को पढ़ोगे तब भी आपको पता चलेगा कि एबायोटिक कंपोनेंट्स कभी भी बायोटिक कम्युनिटी में आ ही नहीं सकते और है भी नहीं। So let's go for the answer. The answer is only biotic components. इसका मतलब आंसर होंगे only one, only one. Okay, which of the following is not a abiotic factor? जो इसमें कौन सा अबायोटिक फैक्टर नहीं है? So of course temperature, humidity, moisture, these are all abiotic, abiotic factors except algae. So this is the answer. In the passage, the word aquatic community, aquatic community is related to water, refers to, the correct answer होंगे biotic community found in water. Abiotic तो हो ही नहीं सकता. Biotic community, living organisms जो पानी में मिलते हैं, तो उसी को उत्तर होंगे, answer is B. Species are defined on the basis of, तो यहां पे अगर अकॉर्डिंग टू द पैसेज चले तो इसकी डेफिनेशन और इनको डिफाइन किया गया है बोथ उनकी सिमिलरिटी एज वेल एज उनकी डिफरेंस दोनों है, तो इसका मतलब है correct answer is both similarities and differences. तो this is the first five answers. 1 का बी, 2 का ए, 3 का सी, 4 का बी, 5 का C. So let's go for the next question now.
The next question is the king's son. इसमें पूछा है कि you have to answer in the nearest in the meaning. तो इसका मतलब है बैनिश, तरीपार करना, दूर करना। तो इसका best option to go for is deported, एक स्थान से दूसरे स्थान में स्थानांतरित कर देना। That is what actually the meaning of banished over here. The answer is A. Dazzling performance, he gave a dazzling performance at the opera. तो dazzling यहाँ पे basically शानदार, excellent. The correct answer is brilliant. He, she rebuffed all suggestions from her friends. तो rebuff करने का मतलब होता है to reject. तो reject करने का मतलब देना है, तो correct answer is B. She rebuffed all suggestions from her friends. Rejected. Next, he disowned his royal legacy and become a commoner. तो disown करने का मतलब होता है त्याग देना। मैं मेरे पास नहीं है, मैंने छोड़ दी, उसे त्याग दिया। तो best option to go for is abandon. Abandon का मतलब भी त्याग नहीं होता है। <clears throat> The public was skeptical about the new government policy. तो नए गवर्नमेंट पॉलिसी को लेकर जो पब्लिक है, आम जनता है, वो थोड़ा सा डाउटफुल है, ये तो लग नहीं है सही है। तो इसका मतलब the skeptical meaning is doubtful. The correct answer is C. So these are the 5 answers for the next 5 questions. 6 का A, 7 का A, 8 का B, 9 का B और 10 का C. Let's go for the next 5 questions. अच्छा, next 5 नहीं है, so it's a direct one. So let's go for it. ये एक रीअरेंजमेंट है, तो इस रीअरेंजमेंट को इस तरह उत्तर कर सकते हो आप। The fundamental rights are, the fundamental rights are basic rights and include basic freedoms guaranteed to the individual, which means your sequence should be Q, S, P and R. The correct option होंगे आपके A. तो मैं एक बार दोबारा रीड आउट कर देता हूं। The fundamental rights are basic rights and include basic freedoms guaranteed to the individual. तो आपके ऑप्शन होंगे A.
नेक्स्ट, इस सीक्वेंस के अनुसार आपके ऑप्शन होना चाहिए the Indian nation is the product of a historical process that has been in the making for many millennia. तो ये इस ऑप्शन के अनुसार the correct answer should be S, R, Q and P. So your correct answer is A. So let's go for the next one. So let's go for the next one. Question number 13. तो आपकी सीक्वेंस इस तरह है, India's independence represented for its people the start of an epoch that was imbued with a new vision. मैं एक बार दोबारा रिपीट कर रहा हूं। India's independence represented for its people the start of an epoch that was imbued with a new vision. तो आपके correct option is S, Q, P and R. So the correct answer is A. So let's go for the next question. Question number 14. So your sequence should be all students have been instructed to be present before the principal. Uh, एक बार और देख लेता हूं। All students have been instructed to be present before the principal exhibition for a dis-, principal exhibition, before the principal exhibition for a discussion on the forthcoming science and mathematics. तो एक बार दोबारा कर देता हूं। All students have been instructed to be present before the principal exhibition for a discussion on the forthcoming science and mathematics. तो करेक्ट सीक्वेंस होंगे आपके S, R, Q and P. So your option is C, 14 का। Let's go for the next one, 15. आपकी सीक्वेंस होंगे With the selection of another player, अच्छी तरह से सुनना, with the selection of another player to the new team, the team now has two bowlers and two batsmen respectively. तो आपकी सीक्वेंस बनेंगे R, Q, S and P. So आपके करेक्ट आंसर होंगे C, 15 का C. Let's go for the next question. Question number 16, 17, 18, 19 and 20. First question आपसे पूछा है कि इसमें कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है। You are most welcome to visit my humble abode. Abode का मतलब घर होता है, which is a kind of a noun word. तो इसका मतलब आपके करेक्ट आंसर होंगे ए, 16 का। 17 में है the situation is beyond our control. तो बियॉन्ड शब्द जो है it's a word of preposition, parts of speech preposition है। So your correct answer is D. 17 है I didn't tell him anything except that I needed the money. तो ये एक्सेप्ट वर्ड जो है it is used as a conjunction to join both the clauses. तो इस हिसाब से आपके करेक्ट आंसर होंगे D. 19, he dry cleaned my coat nicely. तो ये नाइसली वर्ड पूछा है, what's part of speech? The correct answer is adverb. How would you like to buy this new item? तो इसमें जो दिस वर्ड को हाईलाइट किया है और पूछा है कौन से पार्ट्स ऑफ स्पीच होंगे, the correct answer is determiner. So it is a determiner. तो फाइनली 16 का आंसर होंगे ए, 17 का आंसर होंगे डी, 18 का आंसर होंगे डी, 19 का आंसर होंगे बी एंड 20 का आंसर होंगे A. Let's go for the next 5 questions. No single question, तो एक एक करके करते हैं। He paused for a few moments. Correct answer होंगे बी। तो ये कुछ नहीं, बेसिकली आपको additional part of the sentence को जोड़ने के लिए कहा है। तो ही पॉज्ड, वो रुक गया कुछ क्षणों के लिए, तो के लिए means for a new, for a few moments. तो करेक्ट आंसर होंगे 21 का बी।
Let's go for the next question. 22. Late at night our car broke down on the highway. तो आपके आंसर होंगे A, late at night our car broke down on the highway. The correct answer of 22 is A. Next question. All the countries signed the treaty. सारे देशों ने ट्रीटी साइन किया सिवाय, सिवाय का मतलब होता है एक्सेप्ट जर्मनी एंड फ्रांस। तो करेक्ट आंसर इज बी। तो 23 का आंसर होंगे B. Let's go for the next question. 24, I reminded her, मैंने याद, याद दिलाया उसे। What? I reminded her to turn off the lights at night. रात को लाइट्स बंद कर दिया जाए। तो ये बताते हुए the correct option is A. I reminded her, मैंने याद दिलाया उसे कि रात को लाइट्स बंद कर दिया जाए। I reminded her to turn off the lights at night. तो करेक्ट आंसर होंगे A. 25, they told us about the woman who lived next door. तो करेक्ट आंसर होंगे आपके सी। 25 का उत्तर होंगे C. Next 26, I will see you at the end of February. February के एंड में मैं आपसे मिलूंगा, तो इसका मतलब है at the end of February. तो correct answer of 26 is A. I dislike films, I dislike films that have sad endings. तो करेक्ट आंसर होंगे बी एंड 27 का answer is B. 28, the thieves denied. तो ये कॉमन रूल होता है कि कुछ फाइनाइट वर्ब जैसे डिनाई, इसके बाद जेरांड का यूज होते हैं। तो जेरांड का मतलब होता है मेन वर्ब के साथ आईएनजी जोड़कर, which means the correct answer is B. The thieves denied stealing the money. तो correct answer of 28 is B. 29, did you drop in to see Sunita on your way home? क्या आप सुनीता को मिलने के लिए आपके घर जाते हुए मिलके गए? तो ये मिलके जाने वाला सेंस केवल ड्रॉप इन ही दे सकता है। So correct answer is B, 29B.
30, would you like to, to के बाद मेन वर्ब का first form is the right option to go for. तो इस हिसाब से आपके करेक्ट आंसर होंगे 30 का बी। नेक्स्ट क्वेश्चन 31, ये इडियोमेटिक स्ट्रक्चर्स है और पूछा है इसका मतलब क्या है। सो बी बैड न्यूज, इसका best answer is someone who is considered undesirable. The correct answer of this option is C. तो 31 का आंसर होंगे C. Next option 32, back to the drawing board. That means किसी भी चीज की दोबारा शुरू से शुरुआत करना। तो इसका करेक्ट आंसर होंगे to start planning again because the previous plan has failed. The correct answer of 32 is C. Next option 33, be in the eye of the storm. इसका मतलब होता है किसी कंट्रोवर्सी के बीच में फंस जाना। तो इसका मतलब करेक्ट आंसर होंगे to be in the midst of a controversy. The correct answer of 33 is D. Let's go for the next question 35, life in the fast lane. इसका मतलब होता है कि जीवन में बहुत सारे एक्साइटिंग मोमेंट्स है, इवेंटफुल मोमेंट्स है। तो ये सारी चीजों के लिए the best option to go for is 34 का D, an exciting and eventful lifestyle. The correct answer of 34 is D. 35, to pass the buck, यानी अपने आरोप किसी दूसरों पर थोपना। इसका मतलब होता है to shift the responsibility of something to someone. तो करेक्ट आंसर 35 का है B. 35 B. Next question, ये पहली बार, मतलब पिछले साल जब पेपर आया था तो तब भी मैंने सोल्यूशन किया था, तो उस बार क्लोज टेस्ट नहीं था, इस बार क्लोज टेस्ट पूछा है। तो let's go for the answer. The earth's climate is continually, number B option, changing and evolving. Some of these changes, 37 का A, have been due to natural causes, but others can be attributed to human activities such as deforestation, emissions from industry and transport, etc., which have led to the accumulation, इकट्ठा करना, accumulation, 39 का D, of gaseous and aerosols in, in the atmosphere. 40 का होंगे C, in the atmosphere. 41, अच्छा सॉरी 40 का एक बार दोबारा कंटिन्यू करें, in the atmosphere. These gaseous gases are known, these gases are known as greenhouse gases because they trap heat and raise air temperature. तो 41 का option is A, raise air temperatures near the ground, acting like a greenhouse on the surface of the planet. In order, तो 42 का option is D, char, D, planet. In order to create and strengthen the scientific and analytical capacity of assessment, 43 का option is B, second, of assessment of climate change in the country. Different studies under climate change action program, passive voice चाहिए, active नहीं, are initiated. So correct option of 44B, 44 का option है B. Many important bilateral and multilateral meetings and negotiations are held at regular intervals. तो 45 का ऑप्शन है B, second. So let's go for the next options, next questions. अब आपके लास्ट 5 क्वेश्चंस 46 टू 50, इसमें आपको ऑपोजिट इन मीनिंग यानी एंटोनिम्स पूछा है। Mohan was living in a deplorable condition. Deplorable का मतलब बदतर, तो बदतर का opposite something in positive meaning में आना चाहिए। तो री reprehensible is a negative word, opprobrious is a negative word, despicable, despicable is a negative word. The correct option is commendable, जिसे प्रशंसा के लायक कहते हैं। सो इस हिसाब से deplorable is, uh, का correct answer of 46 is D, और deplorable का opposite meaning इसमें commendable होना चाहिए।
These exercises will counteract the effect of stress and tension. तो counteract करने का मतलब होता है to reduce, कम करना, और यहाँ पे exercise will counteract the effect of stress and tension, तो stress and tension को कम करने की मतलब बताने के लिए यूज किया गया है। तो इसका ऑपोजिट होंगे बढ़ाने का, तो बढ़ाने का best option to go for is A, exacerbate. Exacerbate जिसका मतलब होता है बढ़ाना। तो correct option of 47 is A. You have to persevere with difficult students. तो persevere का मतलब होता है चलते रहना, गति प्रदान करना, होते रहना, कंटिन्यूअल प्रोसेस के लिए। तो इसका ऑपोजिट होंगे जिसे हम रोक सके, ऐसा कुछ, त्याग सके, ऐसा कुछ। तो त्यागने का सेंस के लिए the best option to go for is A, which means give up. Give up का मतलब होता है त्यागना, छोड़ना। So correct option for 48 is A. 49, their new color scheme is hideous. Hideous का मतलब होता है बेहद ही बदसूरत। तो बदसूरत का ऑपोजिट ही खूबसूरत होना चाहिए, और खूबसूरत का best option to go for is B, beautiful. अब ये ऑप्शन मुझे थोड़ा सा डाउट है, फिर भी मैं एक बार इसे ऐसा सोचता हूं कि देखो ये new colour scheme is hideous, बेहद ही अगली है, तो अगली का सेंस के लिए ऑपोजिट तो ब्यूटीफुल ही होना चाहिए। लेकिन अगर ये वर्ड अपीलिंग होता तो ब्यूटीफुल से बेटर वर्ड होता, लेकिन appealing word is not the right word. तो करेक्ट ऑप्शन इज बी 49 का। Everywhere they go they squander their earnings, यानी दोनों हाथों से लुटाना, पैसा लुटाना। तो लुटाने का ऑपोजिट है संभालना, तो संभालने के लिए the best option to go for is D. तो इस हिसाब से 46 का करेक्ट आंसर इज डी, 47 का करेक्ट आंसर इज ए, 48 का करेक्ट आंसर इज ए, 49 का correct answer is B and 50 का correct answer is D. So here I end your session of solution for this 2024 exam of NDA. So thank you. Have a nice day. Jai CLC. Thank you.
जय हिंद टू एवरीवन। आप सभी का CLC परिवार में हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। मैं अभिषेक द्विवेदी आप सबका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। जैसा कि आपने देखा कि जो अपना GAT के अंतर्गत जनरल स्टडीज का पेपर आया था, वो कह सकते हो कि बहुत बेहतर पेपर था।
और थोड़ा सा हाँ ये कह सकते हो कि आ, जो वर्डिंग यूज की गई थी वो टफेस्ट थी, चाहे हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं की मैं बात करता हूं। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात, कुछ स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस थे जो कि आपको परेशान कर सकते थे, उनको हम एक तरफ से सबको देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना कारवां और उम्मीद करता हूं आपका पेपर बहुत ही बेहतर गया होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला, सबसे पहला प्रश्न निकल करके आता है कि which of the following statements are the correct. British trade surplus with India in the nineteenth century mean the value of British exports. जैसा कि आप सब जानते हैं ड्रेनेज थियरी आई थी और दादा भाई नौरोजी ने भी बताया था। तो अगर इस पूरे ऑप्शंस को अगर आप देखोगे, India played a crucial role in the late nineteenth century world economy by helping Britain balance deficit. बिल्कुल ऐसा था क्योंकि हमारे से बहुत ज्यादा प्रॉफिट हुआ था ब्रिटेन को। Britain grew opium in India and exported to the China, ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे जितने भी स्टेटमेंट्स हैं ऑल आर द ट्रू आप कह सकते हो। तो यहाँ पे one two and three four all of the true. Next question की बात करता हूं 52 की। तो आप जानते हो कि अपने हिंदू कल्चर में मुहूर्त, मुहूर्त की बात करते हैं तो मेजर ऑफ अ टाइम होता है कि इस समय में ये मुहूर्त है, ऐसा शादी विवाह का कुछ होना चाहिए। फिर रक्ति, आप जानते हो रक्ति का मतलब होता है मेजर ऑफ वेट। तो आप यूं समझ लो कि ए का टू और बी का फोर, रक्ति का ए, मुहूर्त का मतलब मेजर ऑफ टाइम, ए का टू हो गया और रत्ती का मतलब मेजर ऑफ वेट, तो ए का टू बी का वन, तो this will be the right answer, first वाला ही होगा। और uh, मिलाएंगे तो अंगुल, अंगुल का मेजर ऑफ लेंथ, अंगुल, अंगुश, अंगुष्ठिका से मेजर किया जाता है। और पद का मतलब ये होता है कि पद और चौपाइयां मीटर ऑफ पोएट्री आप कह सकते हो। तो first will be the right answer, इसका ऑप्शन आपको क्लियर हो गया हो। तीसरे की बात करते हैं तो फर्स्ट, अगर हम तीसरे क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पे आप समझ पा रहे होंगे भारतीय इतिहास में अगर first coins in Indian history bearing the names and images of rulers were issued by the बात करते हैं तो Indo Greeks will be the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो मॉडर्निटी की बात कर रहा है, it mean social theorist in the nineteenth and twentieth century emphasised the emergence of industrialisation, urbanisation, secularism and bureaucratism as hallmark of. तो इसमें यहां पे देखोगे तो मॉडर्निटी की बात करता है। किसकी बात कर रहा है बेटा? मॉडर्निटी की बात कर रहा है। आई होप सभी को ये बातें क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगले क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। तो यहां पर आप देख पाओगे कि पासिंग ऑफ रोलेट एक्ट सबसे पहले होता है। तो पासिंग ऑफ रोलेट एक्ट यहां पे है, देखो law of non cooperation movement, law of the non cooperation movement अगर उसकी बात करते हो आप तो यहां पे launch of non cooperation movement की बात करते हो, असहयोग की, ऑल इंडिया खिलाफत मूवमेंट की बात करते हो, तो आपको पता होगा कि रोलेट एक्ट 1918 में पास हो चुका था और ये आ चुका था 1919 में। रोलेट एक्ट का ही विरोध कर रहे थे तो जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस दिल्ली में हुई, फिर इसके बाद launch of non cooperation movement ये 1920 में हुआ। तो अब आप ये कह सकते हो कि this will be the right answer यहां पे 3 4 2 1। अगले क्वेश्चन की ओर मूव आप करते हैं। ऊपर ऊपर पट्टदार, मिरासीदार, इनाम लैंड्स, अगर हम आप इसको देखते हो ऊपर ही क्या होता था, Peasants directly responsible for the payment of revenue, category of tenancy tenure the under the Marathas ना। तो यहां पे ये आप देखोगे तो this will be the right answer, ये, ये इसके साथ हो जाएगा ना। क्लियर हो गई बात। अब दूसरा इनाम भूमि क्या होती थी? इनाम भूमि की अगर आप बात करोगे तो इनाम, इनाम भूमि किसके लिए हुआ करता था? जैसे कि अगर बात की जाए तो gift of the land are land revenues, तो यहां पे आप मैच करा सकते हो इजिली कॉन्सेप्ट में। आ, पहला अगर आप डी वाला मैच करा लो, डी इनाम लैंड्स अगर आप मैच कराओगे डी का थर्ड, तो डी का थर्ड अगर आप मैच कराना चाहोगे तो यहां पे जो राइट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट वाला ना, ये मैच करा सकते हो आपको, फर्स्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विजयनगर के राजा, which of the following statement about the Vijayanagar king Krishna Devaraya experience are the correct. हाँ, ये जरूर है कि इनका टाइम पीरियड अगर मैं बात करता हूं तो सिक्सटीन्थ सेंचुरी जो कि स्टार्ट हो जाता है सिक्सटीन्थ सेंचुरी में, और कृष्णदेव राय अमुक्त माल्यद और जामवंती कल्याणम नामक ग्रंथों की रचना भी करी इन्होंने, और अपने टाइम पीरियड के ग्रेटेस्ट रूलर की मैं बात करता हूं तो ये थे। और इन्होंने क्या किया था, टाइटल अडॉप्ट किया था यवन राज्य स्थापना चार्ज की। तो all are the statements are the true here, तो C will be the right answer.
Hello everyone, welcome to all of you in NDA paper solution part chemistry. The question is water gas is a mixture of. Simple question पूछा है, water gas is a mixture of. We know that the mixture of carbon monoxide and hydrogen, it is the this combination is known as water gas. Simple question. Next, second question पूछा है बेटा, question number 59, human body works in the pH ranges. Human body किस पीएच रेंज में वर्क करती है? ये भी आसान क्वेश्चन है। Human body normally neutral pH में वर्क करती है और न्यूट्रल पीएच के लिए ऑप्शन है अपना 7.0 to 7.8। Next, which one among the following statement with reference to the properties of water is not correct? अपन से पूछा है नॉट करेक्ट, जो सही नहीं हो ऐसा स्टेटमेंट अपन से पूछा है। Statement number 1, the specific heat of water is abnormally high. Abnormally high वैसे इसकी वैल्यू होती है 4.186 joule per gram degree Celsius, joule per gram degree Celsius, जो कि बिल्कुल सही वैल्यू है, हाई वैल्यू है। Latent heat of fusion of water is very low, no it is very low, नहीं। लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन की वैल्यू है 334 किलो जूल पर केजी और ये कोई लो वैल्यू नहीं है, ये काफ़ी हाई वैल्यू है। पर किलोग्राम के लिए लेटेंट हीट की वैल्यू वाटर के लिए 334 किलो जूल होती है, तो वेरी लो वाला ऑप्शन ये स्टेटमेंट इसका रॉन्ग हो गया। Density of water is higher than ice, बिल्कुल करेक्ट है। Pure water is a non conductor of electricity, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। ये कह रहा है कि प्योर वाटर जो है वाटर इलेक्ट्रिसिटी के लिए नॉन कंडक्टर होता है। उसका रीज़न सिर्फ इतना सही है क्योंकि उनमें आयन प्रेजेंट नहीं होता, और जब आयन प्रेजेंट नहीं है तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेगा, तो उसका ये ऑप्शन भी बिल्कुल करेक्ट है। अब हमसे इनकरेक्ट पूछा है तो उसका सेकंड ऑप्शन जो है वो इनका इनकरेक्ट ऑप्शन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which one among the following compound has a sweet and fruity smell. ये जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है स्वीट एंड फ्रूटी स्मेल, ये होते हैं बेटा एस्टर कंपाउंड की स्पेशलिटी। अब सिर्फ हमको ये चेक करना है गिवन ऑप्शंस के अंदर कि उसमें एस्टर कौन है। तो देखो ये अल्कोहल है, ये आपके एसिटिक एसिड, ये आपके कीटोनिक ग्रुप और ये ethyl acetate, this, this is ester. ये जो ग्रुप है एसीटेट वाला, एथिल एसीटेट, इसको हम एस्टर बोलेंगे और इसी की वजह से, अ, जो कंपाउंड्स हैं उनके अंदर fruit, sweet and fruity smells आती है। The answer is C. Question next है what is the coordination number of sodium and chloride ion in NaCl lattice. एक सिंपल सॉलिड स्टेट का क्वेश्चन है, इसमें सिर्फ इतनी सी बात ध्यान रखनी होती है कि एक सॉलिड जब NaCl का जो क्रिस्टल है इसमें Na प्लस आयन और Cl माइनस आयन, देखो क्वेश्चन में सिर्फ ये पूछा है कि जो कोऑर्डिनेशन नंबर, कोऑर्डिनेशन नंबर का मीन होता है कि एक पर्टिकुलर एटम को और बाकी कितने एटम कितना कवर कर रहे हैं, उस वैल्यू को हम कोऑर्डिनेशन नंबर बोलते हैं। NaCl के क्रिस्टल के अंदर वन सोडियम आयन कवर होता है सिक्स Cl माइनस आयन से, सेम ऐसे ही one Cl minus ion cover होगा सिक्स सोडियम प्लस आयन से। तो यहाँ पे जो इनका रेशियो बनेगा वो सिक्स और सिक्स, यानी कि सी ऑप्शन बनेगा यहाँ पे। अगेन सिंपल क्वेश्चन कि which one among the following is present in the nettle leaf hair that cause burning pain, यानी कि बिच्छू बूटी के पत्ते के रोमों में कौन सा, आ, क्या विद्यमान होता है कि इसे जलन वाला दर्द उत्पन्न करता है। टेंथ क्लास का एनसीईआरटी का क्वेश्चन है सिंपल सा। नीटल स्टिंग के अंदर जो एसिड प्रेजेंट है यहाँ पे वो मेथेनोइक एसिड, जिसका फॉर्मूला हम लिखते हैं बेटा H C double O H, जिसको हम फॉर्मिक एसिड के नाम से भी जानते हैं। तो फॉर्मिक एसिड कॉमन नेम है, मेथेनोइक एसिड IUPAC नेम है, और इस एसिड की प्रेजेंस की वजह से ये जो लिखा हुआ है इसमें जलन वाला दर्द यानी कि बर्निंग पेन, ये यहाँ पे प्रोड्यूस होगा। Next, which one among the following is known as milk of magnesia. Again देखो कितना आसान क्वेश्चन है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के नाम से किसको जाना जाता है? सबको पता है बेटा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, जो कि फोर्थ ऑप्शन में प्रेजेंट है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, इसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के नाम से जानते हैं। Next, soap with water form, यानी कि सोप वाटर के साथ में क्या बनाता है, जल के साथ में साबुन क्या बनाता है। ये स्टेटमेंट याद रखना है आपको। इसमें लायोट्रोपिक, अ, लिक्विड क्रिस्टल एक ऐसा क्रिस्टल सिस्टम है जिसमें वाटर और सोप मिलके लायोफिलिक और लायोफोबिक, हाइड्रोफिलिक हाइड्रोफोबिक, ये जो कॉम्बिनेशन है, इस कॉम्बिनेशन के अंदर जो सॉल्यूशन बनता है सिस्टम, उसे कहा जाता है लायोट्रोपिक लिक्विड क्रिस्टल। ये इसका करेक्ट ऑप्शन बनेगा। अगला क्वेश्चन है which among the following is the correct composition of borax. अब देखो बोरेक्स का यदि अपन को फॉर्मूला पता है तो बोरेक्स का फॉर्मूला है बेटा N A two B four O five O H whole four dot eight H two O. अब चेक कर सकते हैं आराम से कौन कौन से एलिमेंट इसमें प्रेजेंट है। सोडियम है, बोरोन है, ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, यही प्रेजेंट है। सोडियम, बोरोन, देखो मैग्नीशियम ये प्रेजेंट नहीं है। सोडियम, बोरोन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन सही है। पोटेश-, पोटेशियम प्रेजेंट नहीं है, नाइट्रोजन भी इसमें प्रेजेंट नहीं है। तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ तो रॉन्ग हो गए, तो ऑप्शन क्या बनेगा? ओनली बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन एक डेटाबेस क्वेश्चन है कि which one among the following oxide has the highest melting point. कौन से ऑक्साइड का मेल्टिंग पॉइंट हाईएस्ट है? तो फिलहाल मैं आपको डेटा बताता हूँ। सोडियम ऑक्साइड में इसका मेल्टिंग पॉइंट की वैल्यू है 1139 degree Celsius approx. Magnesium oxide have 2856 degree Celsius approx data लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे। आयरन ऑक्साइड, फेरिक ऑक्साइड जिसका मेल्टिंग पॉइंट है, अ, अप्रॉक्स 1539 डिग्री सेल्सियस, और कॉपर ऑक्साइड जिसका डेटा है 31326 डिग्री सेल्सियस। मेल्टिंग पॉइंट के डेटा है। और क्वेश्चन में अपन से सिर्फ ये पूछा है हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका है, तो दिख रहा है साफ साफ डेटा के बेस पे 2856 यानी कि मैग्नीशियम ऑक्साइड।
अगले लघु ज्वार भाटा के संदर्भ में लिखित कौन से कथन सही है, आप ये कह सकते हो। आ, यह प्रत्येक it occur every 14-15 days which coincide the first and third quarter of the moon. This tide has a small tide range between the gravitational force of moon, both will be the right answer यहाँ पे होगा। चलिए आगे की ओर मूव करते हैं। भूकंप के संबंध में कौन से कथन सही है, तो यहाँ पे आप कह सकते हो भूपृष्ठ व्यवस्था जो भूकंप के उत्पन्न केंद्र के ठीक ऊपर होता है उसे भूकंप का अधिकेंद्र कहते हैं। देखिए भूकंप की जहाँ से शुरुआत होती है उसे मूल कहते हैं, और जैसे ही सरफेस पे स्टार्ट, तो पहला बिल्कुल सही है, फर्स्ट इज एब्सोल्युटली ट्रू। तो यहाँ पे आप देख सकते हो earthquake generate primary and secondary wave that's radiate outward the earthquake focus. Earthquake ना लव वेव्स को जनरेट करता है, तो यहाँ पे आप ये देख पाएँगे कि uh, ठीक है, deep focus, deep focus earthquake are likely to the causes more damage than shallow focus earthquake. तो यहाँ पर आप ये देख सकते हो कि आंसर की अगर बात करते हो आप तो नो डाउट, अ, यहाँ पे तीनों सही होंगे आपके, D will be the right. अगले क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। वायु के तापमान के संबंध में कथनों में कौन से सही है, प्रयुक्त करिए। ऊंचाई के साथ तापमान औसत के पर्यावरणीय ह्रास होता है ना, तो ठीक है, बोथ।
फर्स्ट क्वेश्चन इज सीरीज का क्वेश्चन है और इनफाइनाइट सीरीज है, तो इसमें हम देखेंगे कि ये वाला जो पार्ट है ये क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। तो इसको हम मान लेंगे कोई रेजिस्टेंस है जो रिजल्टेंट रेजिस्टेंस है आर डैश उसके इक्विवेलेंट होगा। अब जो टोटल रेजिस्टेंस है वो भी कितना होने वाला है, जो इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा वो भी क्या मानेंगे हम, आर डैश मानेंगे। तो this resistance will be parallel to this one and the resultant resistance will be there and then this will be in the series. Now this all is parallel to this one and this one again in the series. Then this will be calculated and the answer will be 2 plus 2 root 5. And the next one is, यहाँ there is a V1 and V2 two, uh, cells, and one is 5 volt and this one, uh, second one is 1 volt. Then the V1 will be 1 volt and V2 will be 5 volt, and the EMF is there and internal resistance is 0.1 ohm for each. Then the equivalent EMF, equivalent EMF will be E1 R1 R2 plus E2 R1, then E and R1 plus R2. There will be calculated and the EMF will be, since resistances are same, then the equivalent EMF will be E1 plus E2 upon 2, and this will be three, uh, 5 plus 5 plus 1 by 2, that is 3 volt. So the this whole circuit will act as 3 volt and the resistance is there 1000 ohm. Then the current will be I is equal to V upon R equivalent, that is 3 volt upon 1000. So the current will be 3 milliampere. Next one is calculation करनी है हमें किसकी, uh, the charge flown through this. The charge is equal to Q is equal to IT, and I is given as 15 ampere and time is given as 10 minutes. 10 minutes into 60 seconds. This will be calculated and the whole charge will be 9000 coulomb. Next question is, which of the following is the best shape of solid metal rod to form the top end of a lightning? Lightning conductor के लिए हमें चार्ज, अ, डिस्ट्रीब्यूशन बहुत तेजी से होना चाहिए। इसके लिए हमें we have to be the shape of material so sharp, and the sharpest is this one. Next question, which are the following, uh, natural forces are fundamental in nature? These all the forces, gravitational, electromagnetic and strong weak nuclear forces, all are fundamental forces. Next one, there is the spherical cell of outer radius r and r by 2. So we have to just follow the total density uh, rho is equal to total mass M1 plus M2 upon total volume V1 plus V2, and the mass will be rho 1 V1 plus rho 2 V2 upon V1 plus V2. V1 plus V2 will be the total volume that will be written as V, and by the calculation of all these things the result will be second one 9 rho by 16. The human eye is like a camera that has a lens with. We know that the focal length is variable and also the pupils is variable aperture size. So this will option, this option will be absolutely right.
Next की बात करते हैं। यहाँ पे अंडर आर्टिकल 371 जो कि नागालैंड से रिलेटेड है, नागालैंड को रिलीजियस और सोशल प्रैक्टिस का तो इनको देता ही है वो, नागा कस्टमरी लॉ एंड प्रोसीजर्स का भी देता है, ownership and transfer of lands का नहीं देता है, तो यानी कि 1, 2 and 3 will be the right answer. I hope यहां तक सभी को क्लियर होगा ना। अगले क्वेश्चन की ओर, भारत के संविधान के अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे, वन नाइंटी वन के अधीन Under the Article 199 of the Constitution of India, a person shall be disqualified for being a chosen and the being a member of a legislative assembly or legislative council of a state if the person holds any office. The will be the government of India and state, both will be the right answer. यहाँ पे होगा ना ना now consider the following statement. Union uh, declarations are convents, Union Declaration of Human Rights, Convention of the Elimination of the Format. अगर यहाँ पर आप बात करते हो तो both will be the right answer, 1, 2, 3 and 4. Now दूसरी पंचवर्षीय योजना सेकंड 5 ईयर प्लान में एक्सपेंशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज की बात नहीं की गई है। नाउ uh, निम्नलिखित में consider the following statement about the emergence of urban centres in India from the circa sixth century. Bharat में अगर बात करी जाए तो all of them away from the capital of Mahajanapada, ये जो है कथन सही नहीं है और दो सही है, तो B will be the right answer. Now if you talk about the the earliest inscription are Sanskrit, no earliest inscription जो पाए गए अशोका के पाए गए वो ब्राह्मी में थे। तो यहां पर अगर बात करी जाए तो यहां पे दो आपके statement will be the right answer.
Question number 84 कि the relative atomic mass of boron which exist in two isotopic form 10B and 11B is 10.81, 10.81. Class में कराया हुआ question. And what will be the abundance of 10 boron 11 boron respectively, consider a sample of 100 atom. Question में सिंपल आपको ये पूछा है कि आपके पास बोरोन का रिलेटिव एटॉमिक मास की वैल्यू गिवन है 10.81 और आपसे सिर्फ ये पूछा है कि 10 बोरोन और 11 बोरोन नेचर में कितने परसेंट मिलता है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक जनरल फॉर्मूला यूज करते हैं हम लोग कि एवरेज एटॉमिक मास की वैल्यू इक्वल टू बोरोन का सैंपल नंबर जिसका एटॉमिक मास है 10, माना कि इसका अमाउंट प्रेजेंट है x, हमें नहीं पता ऑप्शन के अकॉर्डिंग कितना है, हम, हम अज्यूम कर रहे हैं कि 10 जो बोरोन वाला है उसका x परसेंट हमें प्रेजेंट है। टोटल बोला है कि 100 एटम है, इसका मतलब यदि हमने 10 वाले को x माना है तो 11 वाला जो बचेगा वो 100 माइनस एक्स बचेगा।
अपॉन में हंड्रेड किया, इसको सॉल्व कर लेते हैं, हंड्रेड से इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, one zero eight one equal to ten x plus eleven hundred minus eleven x. इसको शिफ्ट किया, one zero eight one minus eleven hundred mean minus nineteen equal to ten x minus eleven x minus x, x to x cancel किया, एक्स की वैल्यू बनी नाइनटीन परसेंट। अब यदि एक्स नाइनटीन परसेंट है तो हंड्रेड माइनस एक्स बनेगा एटी वन परसेंट। तो ऑप्शन चेक कर लेते हैं, नाइनटीन और eighty one, nineteen and eighty one option में बेटा फर्स्ट ऑप्शन के अंदर। पहले अपन ने बी टेन को माना हुआ है एक्स, तो हम स्टार्टिंग की वैल्यू एक्स की वैल्यू नाइनटीन परसेंट हम लिखने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर एटी फाइव चल रहा था अपना, which among the following are essential constituent of Portland cement. Basically देखो इसमें सिंपल सा कॉन्सेप्ट ये है कि पोर्टलैंड सीमेंट में एक्चुअली होता क्या है, किस किस से मिलके बनता है पोर्टलैंड सीमेंट। तो उसके जो कंपोनेंट हैं वो है calcium silicate, calcium aluminate, calcium aluminoferrite, aluminate ferrite, calcium sulphate और साथ में मिलेगा लाइम यानी कि चूना। अब इतने सारे इसमें से हमको ऑप्शन चेक करना है कि क्या क्या प्रेजेंट है। पहले में लिखा है बालू या सैंड ना नहीं होती, क्ले नहीं होता, सिलिका हाँ बिल्कुल होती है, एल्यूमिना एल्यूमिनियम के सारे हैं ही, एल्यूमिना ये रहा, लाइम बिल्कुल लाइम प्रेजेंट है, तीन ऑप्शन प्रेजेंट है, सिलिका लाइम ग्रेफाइट पाउडर ना ग्रेफाइट पाउडर नहीं होता, सैंड ग्रेफीन ये भी नहीं होता, क्ले भी नहीं होता, सैंड भी नहीं होती। तो ऑप्शन कौन सा बनना है केवल अपना बी, कि ये इसके एसेंशियल कंपोनेंट होने चाहिए पोर्टलैंड सीमेंट के। Next, litmus a well known acid base indicator is derived from. एक सिंपल क्वेश्चन, डायरेक्ट लर्निंग का क्वेश्चन है बेटा कि लाइकेन को हम किससे ऑब्टेन करते हैं, तो सिंपल सा लाइकेन से। लाइकेन एक थैलोफाइटा प्लांट किंगडम के अंदर आएगा और थैलोफाइटा के अंदर भी स्पेशल स्पीसीज का भी पूछ ले तो रोसेला टिंक्टोरिया स्पीसीज है जहां से लाइकेन ऑब्टेन होता है। नेक्स्ट है what is the oxidation state of vanadium in V two O five. Again आसान क्वेश्चन, वी टू ओ फाइव बोला है, वेनेडियम का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, जिसका फाइंड करना है उसको एक्स माना, टू वेनेडियम है टू एक्स किया, ऑक्सीजन है minus two oxidation state, five time present है, इक्वल किया जीरो के, सॉल्व करने पर बेटा आंसर बनेगा प्लस का फाइव, जो ऑप्शन नंबर डी में हमको गिवन है। ये अपना क्वेश्चन नंबर एटी एट कि match list one with list two and select the correct answer using the code given below the list. हमको लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है। देखो ग्रेफाइट, अब ग्रेफाइट के बारे में अपन को पता है, इसमें लिखा हुआ है थिनेस्ट, स्ट्रॉन्गेस्ट, हार्डेस्ट नेचुरल ना, वेरी लाइट ना, सॉफ्ट, बिल्कुल ये रहा, सॉफ्ट एंड स्लीपरी मटेरियल है ग्रेफाइट। फर्स्ट का फोर, फर्स्ट में फोर, फर्स्ट में फोर, बाकी ये दोनों रॉन्ग हो गए। अब आगे चेक करते हैं डायमंड। डायमंड के लिए देखो हम कहेंगे हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस, इसके अलावा वेरी लाइट है नहीं, थिनेस्ट है नहीं, तो हार्डेस्ट यानी कि बी में टू, बी में टू, बी में थ्री, ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया, आगे चेक करने की नीड ही नहीं बनती, ऑप्शन बनेगा डायरेक्ट अपना ए।
तो क्वेश्चन नंबर 88 तक अपने थे, केमिस्ट्री वाला पोर्शन था, टोटल 15 क्वेश्चन थे। उम्मीद है आपके लगभग सभी क्वेश्चन सही हुए होंगे। बाकी तैयारी अच्छे से करें, आपका रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा यदि आपने तैयारी प्रॉपर तरीके से की है।
इंटरनेशनल डेट लाइन की अगर बात करता हूं तो इट इज रफली 180 meridian which deviates slightly east and west to avoid the land area surrounded by the Atlantic Ocean ना। और अगर बात करते हैं तो सराउंडेड बाय अटलांटिक ओशन नहीं, तो अगर मैं बात करूंगा तो ओशंस ऊपर अपर साइड में पड़ेगा, नीचे के आप देखोगे तो यहाँ पे बोथ स्टेटमेंट कौन से कथन आ, यहाँ पे आ, सही आ, है, इट लेज रफली, रफली नहीं एग्जैक्टली अगर कह सकते हैं यहाँ पे वन एट्टी, यहाँ पे 180 कर लेना बेटा, 180 कर लेना आप ना, इस क्वेश्चन में 180 यहाँ पे कर लेना, नहीं तो वो क्वेश्चंस गलत हो जाएंगे, ठीक है ना, 180 कर लेना आप। Which of the following statement regarding aura is the correct, ध्रुवी ज्योति, तो इसमें आप कह सकते हो 1 2 3 ना, ये will be the right answer
LIGO experiment confirmed prediction of one of the laser interference related एक प्रैक्टिकल किया गया था, इसके लिए the, uh, the this is done for the general theory of relativity. Next question is a block of mass 2 kg moving with the initial speed of 3 meter per second comes to rest on a rough horizontal surface. So the kinetic energy change will be equal to the work done. Kinetic energy change 1 upon 2 mv square is equal to force into displacement, and the displacement is force will be change in kinetic energy, that will be 1 by 2 into mass is 2 kg and v square is 3 square, and upon displacement is given as 3 meter. 3 meter, 3 meter cancel हो जाएगा, 2 and 2 also, the force, frictional force will be equal to 3 Newton. The answer will be 3 Newton. The next question is, which of the following is primarily responsible for conduction of current in a metal? There are free electrons that are responsible to flow the current.
ना। Which of the following feature was the postal system, तो आप जानते हो कि इब्न बतूता ने रेहला सफरनामा लिखा, this will be the right answer 1 and 2। Now next, which of the following text is a commentary written by the Charak in the 11th century? तो this will be the Bhanumati ना, clear. Now next, Bharat में tobacco, tobacco plant arrived in the first in Deccan, yes Gujarat. Tobacco is spread in northern India, it's true. Both statement 1 and 2 are the right. Now next one, uh, if women's, uh, if we talk about the तो women's, uh, Indian Association 1970, uh, Margaret Cousins, then after National Council Women 1925, then after 1910 Stri Mandal. If we talk about the D will be the right answer here. Now, now next one, if we talk about the here, uh, Sarvabhaum, uh, if we adult suffrage की बात करी जाए, then, then will be the what D will be the right answer. Next, Uh, if silk routes की बात की जा रही है, what we are discussing about the here silk routes, uh, silk routes, uh, if we talk about the पूर्व की ओर, uh, now if we talk about the chase poetry, they were known the existence. तो here will be, we can say that the 1, 2 and a 4, 1, 2 and a 4 will be the right answer here. Next one, uh, ch-, uh, if we talk about the Ajanta, both. Now next one, SK is the both over here. Now next one, uh, uh, exercise desert cyclone we have done with the UAE ना, और आपके राजस्थान के क्षेत्र में हुई थी। Uh, फाइनेंस कमीशन की बात करते हैं तो just we know that the 15th finance commission headed by the NK Singh and 16th is the Arvind Panagariya. Now next we talk about the finance commission described under the article 280, not the 260. Clear? तो we talk about the statement only two is, uh, if statement 1 is the right, who which statement is the right? Only one is the right. Now next if we talk about, uh, recently the Ministry of, uh, Environment, Forest and Climate Change the submitted 3 nominations wetlands. So here will be the Jyoth is not submitted in the here. Now if we talk about the, uh, 12th March is celebrated, not 12th of Jan celebrated the National Youth Day. So, uh, this is statement not true, and the National Youth Day celebrated on the birth anniversary of someone, it's true. So only 2 is the true right answer. Now next INS, consider the following statement about INS. If we talk about the Sagar Dhwani. Now if we talk about the DRDO developed and recently it is marked, both 1 and 2 will be the right answer. Next, uh, if we talk about the, uh, to, uh, who among the following is the chairman of the committee constituted by the government of India, examine the issue of holding simultaneous elections in the country and the make recommendations. If we talk about the ex, if we talk about the former president of India, Sri Ramnath Kovind, Sri Ramnath Kovind will be the right answer. Now we are moving. In Jan 2024, the first of all girls Sainik school open in the UP Vrindavan, right will be the right answer. If we talk about the, in the Feb of 2024, government of India has decided to scrap the free movement regime between the Myanmar. This will be the right answer. Uh, who among the following is the author of the book written by Why Bharat Matters, S. Jaishankar Prasad, the foreign minister of India. And if we talk about the which of the following statement regarding the Barchan are the correct? If we talk about what will be the right answer, as we know it is a crescent shape, the, uh, the wind spread side, the convex. Now <coughs> if we uh, talk about the number of questions here variations, आ, आप इस तरीके के प्रश्नों को अगर देखोगे ना तो आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस में इस तरीके की सिमिलरिटीज मिलेगी जैसा कि इस क्वेश्चन में मिलता, और ये टफेस्ट क्वेश्चन हो सकता है। टफ क्वेश्चंस कैसे हो सकता है? अगर हम इन क्वेश्चंस की बात करता हूं तो बेटा आप सबको पता होगा कि यहां पे ये जो क्वेश्चंस आ रहे हैं ना, ये यूपीएससी के पैटर्न है कि डायरेक्ट एनसीईआरटी की लाइन आपको मिलेगी, डायरेक्ट एनसीईआरटी की लाइन मिलेगी। यहां पर अगर आप देखते हो एनसीईआरटी की डायरेक्ट आपको लाइन मिलेगी, तो यहां पे आप अगर आप देखोगे ना ये क्वेश्चन एनसीईआरटी में आप देखोगे तो आपको हो सकता है कि बहुत बेहतर तरीके से समझ में आए, और इसका राइट आंसर होगा 1 2 3।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है 112। देखिए सॉइल्स, अगर, अ, इंडियन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की बात करते हैं तो वहां पे आप सबको पता होगा कि सॉइल्स टाइप कितने होते हैं। सॉइल्स के टाइप आप सबको पता है, हमारे यहाँ जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने वो नियरली, अ, 8 डिसाइड किया है ना, क्लियर है। तो उस टॉपिक से क्वेश्चन यहाँ पे, अ, एस्टेब्लिश किया गया। और कॉटन को कह सकते हो आप, ब्लैक सॉइल को कॉटन सॉइल भी कहा जाता है। यहाँ पे B will be the right answer होगा। 113 क्वेश्चन की बात करता हूं, क्लाउड्स आपको पता होगा नंबर ऑफ क्लाउड्स, क्लाउड्स का क्या फॉर्मेशन होता है, क्लाउड्स कहां कहां ये इंपॉर्टेंट वैल्यू को हमारे डिफाइन करते हैं, मानसून का क्या प्रभाव पड़ता है, ये क्लाइमेट अगर इंडिया आप देखोगे तो आपको उसमें बेहतर आएगा। और यहाँ पे राइट आंसर अगर आप देखोगे तो बेटा क्या होगा, 113 में दोनों है बोथ, तो यहां पर आप बी राइट कर लो, 1 and, uh, 2 will be the right answer, 1 and 2, clear. Uh, 114 की बात की जा रही है, द फ्रंट्स क्या होते हैं, जैसे dew fronts, weather conditioning, climate changing, dew fronts, weather conditioning, climate changing, और इन दोनों में क्वेश्चंस में अगर आप बात करते हो तो ऐसे क्वेश्चंस आपको नंबर ऑफ देखने को मिलेंगे। यहां पे ओनली 1 एंड 2 होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चंस की बात करता हूं, अगले क्वेश्चंस में बात करता हूं, अगेन आपको पता होना चाहिए ब्लैक सॉइल, लेटराइल सॉइल, अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को भी देखोगे तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में भी ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। और ब्लैक सॉइल, कॉटन सॉइल, ये रेगुर सॉइल, ये सब क्वेश्चंस आते हैं। तो यहां पे क्या होगा, C will be the right answer. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं 116, इसमें क्या होगा आपका सवाना टाइप ऑफ, अगर बात करता हूं तो ये जो सर्कमस्टेंसेस क्रिएट की गई किस टाइप का वहां पे ग्रासलैंड है।
गुड इवनिंग स्टूडेंट, मैं Manoj Kumar, team biology CLC NDA academy Sikar. आज जैसा कि आपको पता है कि आज NDA फर्स्ट 2024 एग्जाम था, तो चलिए आज हम करते हैं बायोलॉजी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन। चलो फर्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following statement regarding animal cell membrane is correct. आपको पूछा है कि ये जो एनिमल सेल मेम्ब्रेन है उसके रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। ओके, तो फर्स्ट इसके अंदर है they are composed of phospholipid, ये केवल फॉस्फोलिपिड के बने होते हैं, लेकिन ये तो इसके अंदर क्या है रॉन्ग, क्योंकि उसमें प्रोटीन भी होती है, कोलेस्ट्रॉल भी होता है। सेकंड है इसमें they are composed of protein only, ये केवल प्रोटीन के बने होते हैं, तो ये भी गलत है क्योंकि उसमें लिपिड भी होते हैं। थर्ड है इसमें they are composed of phospholipid and protein only, phospholipid and protein के बने होते हैं, सही है। लेकिन इसके अंदर फोर्थ है they are composed of phospholipid, protein and cholesterol, means इसमें फॉस्फोलिपिड भी होती है, प्रोटीन भी होती है एंड कोलेस्ट्रॉल भी होते हैं। तो इसमें सेल मेम्ब्रेन के लिए, एनिमल के अंदर सेल मेम्ब्रेन के लिए कौन सा करेक्ट हो जाएगा, they are composed of phospholipid, protein and cholesterol. इसमें फॉस्फोलिपिड भी होती है, प्रोटीन भी होती है और कोलेस्ट्रॉल भी होती है, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसके अंदर डी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं।
Which of the following is not a part of compound microscope? Compound microscope के बारे में पूछा आपको, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का इनमें से कौन सा भाग नहीं है? तो इसके अंदर फर्स्ट है इसके अंदर मिरर, तो मिरर जो पार्ट है इसके अंदर होता है, करेक्ट है। इसमें स्टेज, स्टेज भी इसके अंदर कंपाउंड माइक्रोस्कोप में होता है। क्लिप, क्लिप जो स्लाइड को होल्ड करती है ये भी इसके अंदर क्या होती है, प्रेजेंट होती है। एंड फोर ऑप्शन जो है रेटिना, रेटिना जो है वो ओनली किसके अंदर प्रेजेंट होता है, आईज के अंदर प्रेजेंट होता है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप में नहीं होता। तो कौन सा पार्ट नहीं है इसके अंदर, रेटिना पार्ट नहीं है। तो इसके अंदर करेक्ट जो ऑप्शन जाएगा वो कौन सा जाएगा, डी। तो यहां पर इसके अंदर 118 नंबर का जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का भाग नहीं है? तो इसमें मिरर भी है, स्टेज भी है, क्लिप भी है, लेकिन कौन सा नहीं है, रेटिना जो है वो कंपाउंड माइक्रोस्कोप का पार्ट नहीं है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन इसके अंदर देखते हैं अपन। 119 question, which one of the following is the correct sequence in increasing complexity. Increasing complexity के बेसिस पे कौन सा सीक्वेंस है वो करेक्ट है? तो इसके अंदर फर्स्ट है इसमें प्रोटीन, प्रोटीन से डायरेक्ट क्या बता रखा है कि ऑर्गेनिज्म बनता है, लेकिन नहीं, प्रोटीन जो है वो मॉलिक्यूलर लेवल है, यानी बायोमोलिक्यूल्स है, ठीक है ना। और उसके बाद में ऑर्गेनिज्म से टिश्यू थे, तो ये तो सीक्वेंस ही क्या हो गई, रॉन्ग हो गई। उसके बाद में प्रोटीन और डायरेक्ट क्या बता रखा है, ऑर्गन, लेकिन ऑर्गन से पहले तो क्या बनते हैं, टिश्यू बनते हैं बायोमोलिक्यूल से, तो ये भी रॉन्ग हो गया। थर्ड दे रखा है प्रोटीन, ऑर्गेनिज्म, ऑर्गन, टिश्यू, तो यहां पर ये भी इसके अंदर क्या है कि ऑर्गन टिश्यू से पहले क्या दे रखा है, ऑर्गेनिज्म दे रखा है, तो ये भी रॉन्ग हो गया। और फोर्थ ऑप्शन है protein, tissue, organ and organism, यानी जो बायोमोलिक्यूल्स है वो उससे टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से ऑर्गन और ऑर्गन से क्या बनते हैं आगे, ऑर्गेनिज्म बनते हैं। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, डी ऑप्शन इसके अंदर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Next question, consider the following cell type, निम्नलिखित कोशिका प्रकारों पर विचार कीजिए और इनमें से आपको यह बताना है कि कितनी जो सेल है वो प्राणी कोशिका प्रकार में शामिल है, यानी एनिमल सेल्स के अंदर इसमें कौन कौन सी प्रेजेंट होती है। तो पहले इसके अंदर मोनोसाइट, सेकंड है इसमें कॉन्ड्रोसाइट। मोनोसाइट आपको पता ही होगा कि जो डब्ल्यूबीसी सेल है ब्लड में प्रेजेंट होती है, सही है, एनिमल्स में होती है। कॉन्ड्रोसाइट, कॉन्ड्रोसाइट जिनको बोलते हैं ये कार्टिलेज सेल है जो कार्टिलेज के अंदर प्रेजेंट होती है, तो ये भी एनिमल सेल में प्रेजेंट होती है। बेसोफिल ये भी क्या है, डब्ल्यूबीसी सेल है जो ब्लड में प्रेजेंट होती है, ये भी करेक्ट है। एंड लिम्फोसाइट ये भी क्या है, एक टाइप की डब्ल्यूबीसी सेल है, ये भी एनिमल सेल के अंदर ब्लड के अंदर प्रेजेंट होती है। तो ये जो फोर टाइप की सेल है ये एनिमल सेल के अंदर चारों ही प्रेजेंट होती है, इसलिए इसके अंदर ये पूछा आपको कितनी सेल्स हैं वो एनिमल सेल में प्रेजेंट होती हैं, तो चारों इसके अंदर आएगा, तो ऑप्शन इसके अंदर करेक्ट हो जाएगा डी, क्योंकि ये जो फोर सेल है, ये जो फोर सेल है मोनोसाइट, कॉन्ड्रोसाइट, बेसोफिल, लिम्फोसाइट, ये चारों ही किसके अंदर प्रेजेंट होती है, एनिमल सेल के अंदर प्रेजेंट होती है। In the Human digestive system which one among the following is the role of the pancreas. Human जो बीइंग है उसमें जो पेंक्रियाज है, जो एक मिक्स ग्लैंड है, उससे पेंक्रियाटिक जूस सिक्रेट होता है। उस पेंक्रियाटिक जूस में क्या क्या होता है, तो आपको इसके अंदर फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है secretion of surfactant to break up lipid droplets, तो ये तो इसमें रॉन्ग है। Storage and regulated release of bile, तो बाइल का सिक्रेशन तो इसके अंदर कौन करता है, लीवर करता है, तो ये भी रॉन्ग है। Secretion of lipase, amylase and protease, हाँ लाइपेज, एमाइलेज एंड प्रोटीएज जो सिक्रेशन करता है वो कौन करता है, पेंक्रियाज, तो ये हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन। तो 121 के अंदर जो करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है, सी ऑप्शन करेक्ट है। Next question, consider the following statement, निम्नलिखित कथनों पर क्या कर दिए, विचार कीजिए। तो इसके अंदर फर्स्ट दे रखा है DNA replication takes place when chromatin is opened up, जब क्रोमेटिन विवर्त होता है तो डीएनए का प्रति प्रतियन होता है, करेक्ट है, सही बात है। नेक्स्ट इसके अंदर आपको इसके अंदर पूछा है chromatin organises itself into rod shaped chromosome before cell division, chromatin स्वयं को कोशिका विभाजन से पहले छड़ आकार के गुणसूत्रों में क्या करता है, व्यवस्थित करता है, तो ये भी क्या है, करेक्ट। लेकिन इसके अंदर आगे दे रखा है both prokaryotes and eukaryotes have the same process for cell division, cell division की प्रोसेस है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में सेम होती है, लेकिन सेम इसमें नहीं होती, तो ये इसके अंदर क्या ऑप्शन गलत है, ठीक है। तो इसके अंदर फर्स्ट और सेकंड क्या है, सही है, तो इसके अंदर फर्स्ट एंड सेकंड दोनों क्या है इसमें सही है, तो इसमें बी ऑप्शन करेक्ट है।
A uniform meter scale of 0.24 kg, that is a very good question and we have to solve this one. There is a wedge and there is also a wedge and the gravitational point is there, that is the whole mass. Then the mg will be equal to 2.4 Newton. This is N1 and this is N2, and here is the distance, that is the W1 is equal to N1, W1 is the distance 0.2 meter. This is the midpoint at 0.5 meter. So the this distance will be 0.3 meter, and this is from the point 0.4 meter from this end, and the distance will be this one will be 0.1. Now to balance the torque will be, moment will be 0. Then total force here is 2.4 Newton, and about this axis, this point is A, B and C. About this point we have to solve the equilibrium condition, that force, this one is N1 and into this, this is the force N1 into distance 0.3 Newton, 0.3 meter is equal to, या let कर लें minus, then N2 into 0.1 meter.
is equal to क्या हो जाना चाहिए 0. N1, this one the pair, the N1 will be 2.4 Newton into 0.3 meter and N2 will be calculated. This one will be 0.1 meter की बजाय हमें क्या लेना पड़ेगा, the distance will be, total distance from this axis will be 0.4 meter. So there will be 0.4 and here will be 0.4 and the answer will be N2 will be 1.8 Newton. The total force is 2.4 Newton, then the N1 will be N1 plus N2 will equal to 2.4 Newton and N1 will be 0.6. The option will be right, option C. And the next option, escape speed from the earth is close to 11.2 kilometer, then the escape velocity VE proportional to R into root rho. Then escape velocity of the planet, that will be V planet upon VE is equal to R into R, radius is R by 2 and the root rho is 4 times of the density and the earths are R and root rho. Root rho, root rho cancel हो जाएंगे, that will be root rho, uh, root 4 का जो आंसर होगा वो भी हमारा 2 आ जाएगा, 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, R से R कैंसिल हो जाएगा। Then the planet's escape velocity will equal to the escape velocity of earth, that will be 11.2 kilometer per second. So the answer will be 11.2. And the next one, which one of the following does not apply to sound waves in fluids? They are transverse in nature. They, the sound waves are longitudinal in nature, so this will be the, uh, wrong one. Next one, a ball of 0.1 kg if dropped, then the force F is equal to होता है m del V by del T, and the del will be, del V will be V2 minus V1, m V2 minus V1 upon del T. Mass is 0.1 upon 0.1 is the time interval, and the velocity V2 minus V1, and the velocities are just opposite, then they will be added. When we calculate the velocities for distance, root 2g h1 and 2g h2, initial will be h1 is 0.45 meter, so the velocity will be 3 meter per second, and this velocity when it again goes 0.2 meter height, this velocity will be 0.2 के लिए आ जाएगा 2 meter per second. So the velocity will be added and the net force will be 3 plus 2, ये कैंसिल हो जाएगा, कितना आ जाएगा 5 newton. This will be the option. Next, When the simple pendulum has a time period independent of amplitude, amplitude जब हम बात करेंगे तो ये जो हमारा फॉर्मूला दिया जाता है F प्रोपोर्शनल होता है माइनस एक्स के डिस्प्लेसमेंट के, directly proportional and opposite in direction, that is for small amplitudes. Next one, the frictional forces are in the order. सबसे ज्यादा होता है, the most powerful is maximum is static friction, and the next one smallest is rolling friction, and the between these two is kinetic friction. This is the right option. M, a metallic bob X of mass M is released from position A, collides elastically with another identical bob Y placed at a rest at position B. This is the elastic collision. This is the elastic collision and both are of equal masses. This is the condition when it strikes to this one, this will move and this will stay at the position. So it stops at the position B. Next one, there are two statements. Infrared waves absorbs the heat wave, uh, also called as heat waves. बिल्कुल सही है ये, इनको heat waves कहा जाता है। And the water molecules readily, readily absorb infrared. बिल्कुल water molecule absorb करते हैं किसको, infrared waves को। Both are the true statements, but they are not, uh, they doesn't explain each other. Then the option second is right. Both the statements are individually true, but statement second is not the correct explanation of statement first.
फिर इसके बाद पूछा जा रहा है कि भाई क्या होगा इसमें ना, आ, 131 में क्या है, ह्यूमिडिटी की बात करें, हालाँकि फिजिक्स के स्टूडेंट हो आप तो ह्यूमिडिटी में फिजिक्स के बारे में भी आपको पता होगा, फिजिक्स से रिलेटेड यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछ लिया गया है और फिजिक्स का ही ये पार्ट है, आप ये कह सकते हो, लेकिन बट भी यहाँ पे चलो हम लोग कर लेते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा, आप समझ पा रहे होगे 1 एंड 3 होगा, 103, 1 एंड 3 ये वाला राइट आंसर होगा इसका, 1 एंड 3। क्लियर होगी बात, 2 को छोड़ दीजिए ना। नेक्स्ट 132 मोस्ट इंपॉर्टेंट साइक्लोन और एंटी साइक्लोन, ये दोनों आते हैं। हाँ, हॉट करंट और कोल्ड करंट पहले पूछा जाता था, अब की बार क्या पूछा गया है बेटा, इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो आप समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पे हॉट और कोल्ड करंट की अगर जब बात करता हूँ तो यहाँ पे इस प्रकार के साइक्लोन एंटी साइक्लोन पे क्या प्रभाव पड़ेगा, इसका 132 का D will be the right answer. Next की बात करता हूँ तो यहाँ पे, अ, कह रहा है कि जो सर्कमस्टेंसेस आप जानते हो कि पोर्ट्स, अ, के बारे में, ओल्डेस्ट पोर्ट आप जानते हो कि लोथल है, अब पोर्ट से रिलेटेड बात की गई है तो यहाँ पे जो होगा 133, अ, का फर्स्ट होगा।
आइडेंटिफाई द, आइडेंटिफाई द आपसे पूछा जा रहा है आइडेंटिफाई द एरिया कि जहां पर आयरन ओर और एक्स के बारे में बात की जा रही है, आयरन ओर और एक्स के बारे में बात की जा रही है, उस एरिया को आपको डिफाइन करना है, उस एरिया को आपको डिफाइन करना है। तो वो एरिया कौन सा होगा? राउरकेला होगा। कौन सा होगा बेटा? राउरकेला होगा। अगले क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। तो यहाँ पे ओसेनिक इसमें तो डी होगा वन ना। नेक्स्ट यहाँ पे बोल रहा है सांगपो, ब्रह्मपुत्र नदी की बात कर रहा है, नेम ऑफ दिहांग बिल्कुल ट्रू है, गोदावरी दूसरी बड़ी नदी है, ठीक है, चंबल और बेतवा यमुना नदी की सहायक नदियां हैं, तो थर्ड नहीं होगा, ओनली वन एंड टू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आईटीसी जेड ना, आईटीसी जेड से हमेशा कन्वर्जेंस से क्वेश्चंस, आईटीसी जेड एक फेवरेट टॉपिक रहा है, अगर आप प्रीवियस ईयर में देखोगे आईटीसी जेड, और यहां से क्वेश्चन हर साल आते हैं, देखा होगा आपने। तो बेटा अगर हम बात करते हैं यहां पे तो इसका राइट आंसर होगा वन टू थ्री, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। आ, उस which of the following statement regarding tropical cyclones are the correct, यहां पर आप देखोगे तो इसका वन एंड थ्री ओनली होगा। वन थर्टी नाइन में आप देखोगे तो यहां पे जो है ट्राइब्स ऑफ क्लाइमेट की अगर बात करूंगा तो टेम्परेट फॉरेस्ट होगा। यहां पे कैसा फॉरेस्ट होगा बेटा? टेम्परेट फॉरेस्ट होगा। तो ये पूरे आपके फिफ्टी क्वेश्चंस थे और मैं कह सकता हूं कि पेपर का लेवल थोड़ा ये कह सकते हो कि टफेस्ट नहीं था, इजीएस्ट था, बट ये था कि इनके पैटर्न को थोड़ा सा आप कह सकते हो कि हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा लेंदी कर दिया था, ठीक है। और फिर मुलाकात होगी CLC परिवार के साथ अगेन, और बेस्ट ऑफ लक। उम्मीद करता हूं कि आप सब पेपर बहुत अच्छा किए होंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।
Leaves of most plant appear green because the chlorophyll present in. जैसे आपको पता है कि जो लीव्स होती हैं उसमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, जिसके कारण उनका कलर जो होता है वो ग्रीन होता है। लेकिन उसके अंदर लाइट के अकॉर्डिंग क्या होता है, तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है absorb red and blue light while reflecting green light. इसमें क्या दे रखा है, लाल और नीले प्रकाश को क्या करता है, अवशोषित करता है, जबकि हरे प्रकाश को परावर्तित करता है। तो ये करेक्ट है, क्योंकि हरे प्रकाश को जब परावर्तित करेगा तो जिस कलर को परावर्तित किया जाता है वही तो क्या है, दिखाई देता है। तो यही ऑप्शन क्या हो जाएगा इसके अंदर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 141 नंबर क्वेश्चन है, in most prokaryotes the chromosome number is. अधिकांश जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उसमें गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, गुणसूत्र की संख्या उसमें क्या होती है अधिकांश में, एक होती है, ओनली सिंगल क्रोमोसोम होता है। तो इसके अंदर जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी। नेक्स्ट इसमें है bacterial DNA is referred to as naked because it is not association with. Bacterial DNA means bacteria जो है वो प्रोकैरियोट्स में आते हैं, तो इनका जो डीएनए होता है वो यहाँ पर क्या बताया गया है, नेक्ड डीएनए होता है। क्यों? क्योंकि इसमें नेक्ड डीएनए इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसके अंदर जो प्रोटीन है, हिस्टोन प्रोटीन, वो प्रेजेंट नहीं होती। तो इसके अंदर पहला ऑप्शन है किसी स्केफोल्ड से, यानी एनी स्केफोल्ड। नेक्स्ट इसमें protein, third ribozyme and fourth plasmid. तो इसमें कौन सा आ जाएगा, प्रोटीन्स, ठीक है, क्योंकि बैक्टीरियल जो डीएनए है वो नेक्ड होता है क्योंकि इसमें प्रोटीन है, हिस्टोन प्रोटीन है, वो प्रेजेंट नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one among the following cells produce antibodies against a foreign antigen. ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। यह पूछा है कि कौन सी सेल जो है वो एंटीबॉडीज है वो प्रोड्यूस करेगी किसके अगेंस्ट, एंटीजन के। तो ये इसमें डब्ल्यूबीसी सेल्स होती हैं, कौन सी, लिम्फोसाइट्स होती हैं, कौन सी, लिम्फोसाइट। यही एंटीबॉडीज का क्या करती हैं, प्रोडक्शन करती हैं। ये थे इसके अंदर बायोलॉजी के क्वेश्चन, टेन क्वेश्चन है बायोलॉजी के आए थे, सभी जो क्वेश्चन है एनसीईआरटी बेस्ड थे। Okay, thanks.
If the block P as shown in the figure below were to be at rest, net force क्या करना चाहिए हमें, जीरो करना है। Then there are 15 newton and 15 newton cancels each other. There is the net force in this direction that will be 8 newton. So in balancing condition F should be equal to 8 newton. Then this will be in equilibrium. Then the option is 8 newton. Next one is of the following which does not belongs to a nuclear reactor. Nuclear reactor में हमारे पास CO2 के लिए कोई मैकेनिज्म नहीं होती, कहीं CO2 का इमिशन ही नहीं होता, तो हमें इस मैकेनिज्म की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। Next one is there is a zero resistance, that means there is a conductor wire. So the current flows through the conductor wire, not through the resistances. So there will be the total resistance only 10 ohm, and we have to find the current. I is equal to V by R. V is of 10 volt, 10 by 10, that is 1 ampere. A microscope may be a combination of, बिल्कुल सबसे हमें सबसे पहले पता है the two convex lenses are there in a microscope. Next, ये ग्राफ आता है जिसके लिए हमें पता है कि ये, ये वाला इसके लिए ग्राफ हो जाएगा। नेक्स्ट वन है which of the following statement with regards to phenomena of primary rainbow formation by water droplets are true. The first option is it involves refraction and one internal reflection. The primary rainbow जब कंस्ट्रक्ट होता है तो यहाँ से, यहाँ से एक रिफ्रैक्शन हो जाएगा, फिर ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा, फिर से क्या हो जाएगा, रिफ्रैक्शन हो जाएगा। इस तरह से हमारे पास टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है वन टाइम, और रिफ्रैक्शन तो होता ही है इसमें। Next, it involves refraction of sunlight only. It involves refraction of sunlight. Refraction अकेला नहीं होता, there is TIR also. And it is formed as the inner bow. It is formed as the inner bow. बिल्कुल सही है ये। इस तरह से क्या होता है, प्राइमरी अंदर बनता है, सेकेंडरी वाला कहाँ बनता है, बाहर बनता है। So the option 1 and 3 are true. So 1 and 3, option B will be correct. Next, which one of the following scientists mentioned that an electron in an atom could revolve in certain stable orbits without the emission of radiant energy? That is Niels Bohr का क्या है ये स्टेटमेंट है, पोस्टुलेट्स है। So this is all for physics. Thank you.